वीडियो काफी दिन बाद आ रही है क्योंकि मेरा एक्सीडेंट हो गया था बाइक से। अब 50% से ज्यादा रिकवर हूं, इसलिए नई वीडियो के साथ आज हाजिर हुआ हूं। आज की वीडियो हमारी globe और gate valve के डिफरेंस की है। वो डिफरेंस जो मेनली इसमें होता है, ये सबका डिफरेंस बताने का तरीका अलग होता है। globe और gate valve का डिफरेंस हम कुछ हटके बताएंगे। एक एग्जाम्पल अगर लूं, क्लास में हमारे दो बच्चे हैं, सोनू और मोनू। अगर उनमें किसी टीचर ने पूछा कि इनमें क्या डिफरेंस है और कोई बंदा अगर हमारा बताने लगे कि देखिए सोनू थोड़ा लंबा है, मोनू थोड़ा छोटा है, या फिर उनकी मोटाई का फर्क बताने लगे, तो वो कोई मेन डिफरेंस नहीं होगा। क्योंकि वहां जो अगर बात हो रही है स्कूल में या कॉलेजेस में, तो वहां पर पढ़ाई से रिलेटेड हो रही है, यानी कि दोनों में कौन होशियार है, किसके नंबर ज्यादा आता है। तो मेन डिफरेंस क्या है globe और gate valve का, वो बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में बन रही है अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel technicalshadabsir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखेंगे इनका डिफरेंस। देखिए gate valve, gate से अगर समझ में आ रहा हो तो gate हो जाता है हमारा कोई डोर gate, तो एक पर्टिकुलर हो जाता है, एक पर्टिकुलर स्पेसिफाई हो जाता है। अगर globe की मीनिंग की बात करें हिंदी में तो ये एक भूतलीय होता है, यानी कि एक ग्लोबल जैसे टाइप होता है globe, तो वो भूतलीय होता है, यानी कि उसके अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती है। अगर gate और globe valve की लगाने की हम बात करें तो इनमें फोकस करेंगे फ्लोर Pressure पे। पहले इनकर की बॉडी स्ट्रक्चर की बात करूं तो बॉडी स्ट्रक्चर देखिए, gate valve का कुछ बिल्कुल सिंपल सा होता है, यानी कि इनलेट और आउटलेट बिल्कुल सीधी होगी। Gate valve में इनलेट जैसे होगी, आउटलेट ऐसे ही जाती है। और globe valve में जो उसकी डायरेक्शन होती है, बॉडी से देख सकते हैं कि थोड़ा ऊपर नीचे होगी, यानी कि जो इनलेट होगी वो डाउन में होगी और आउटलेट ऊपर से होगी। अगर बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें तो ऐसा हम पहचान से बता सकते हैं, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है। लेटेस्ट हमारी globe valves आ रही है, उनका बॉडी स्ट्रक्चर बिल्कुल gate valve जैसा है, लेकिन अंदर से वो globe होगी, यानी कि इनलेट उनकी डायरेक्शन आउटलेट की डायरेक्शन से अपोजिट होगी। अगर इसके व्हील की हम बात करें, जो इसका स्पेंडल होता है gate valve का, वो व्हील वहीं के वहीं रहता है और जो स्पेंडल है वो ऊपर होता जाता है। लेकिन अगर globe valve की बात करूं तो इसका जो हमारा व्हील है वो स्पेंडल के साथ ऊपर होता जाएगा। ये भी एक मेन पहचान है, ऐसा होता है और valves में हुआ है। लेटेस्ट वर्जन अगर कुछ चेंजिंग आ रहा हो तो वह चेंजिंग हो भी सकता है। यदि इसकी बॉडी स्ट्रक्चर कैसे कैसे होते हैं और क्या होता है, लेकिन इनका मेन जो डिफरेंस होता है वो लेते हैं Pressure और फ्लो। Pressure और फ्लो दोनों अलग-अलग चीजें हैं, बात को ध्यान से समझना। अगर हमारा gate valve की बात करें तो जो इसमें Pressure होगा जितना इनलेट में होगा उतना ही आउटलेट में होगा, यानी कि अगर हमें जितना इनलेट में Pressure चाहिए उतना ही हमें आउटलेट में Pressure चाहिए, तो हमें gate valve लगानी चाहिए।
Pressure थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है, लेकिन ज्यादा डिफरेंस नहीं होगा Gate Valve के अंदर। ऐसी बात करें अगर फ्लो की, तो फ्लो जितना हमें इनलेट में चाहिए Gate Valve में, यानी कि Gate Valve जहां पर लगी है और जहां पाइपलाइन हमारी इनलेट आ रही है, जितना हमारा फ्लो उसमें इनलेट में होगा उतना ही हमारा आउटलेट में चला जाएगा। सिंपली फिर वहां पर Gate Valve का यूज होना है, क्योंकि Gate Valve सिर्फ क्या काम करेगी, किसी फ्लो को रोक देगी या फिर जाने देगी। यानी कि जितना हमें 50% खोलना है, 20% खोलना है, उतने ही प्रेशर या फ्लो जितना भी रखना है उतना हम कर सकते हैं, इनलेट और आउटलेट बराबर बराबर। Globe Valve की अगर बात करते हैं, देखिए प्रेशर globe Valve में चेंज होगा, यानी कि globe Valve में इनलेट में जितना प्रेशर है आउटलेट में उससे अप डाउन अगर करना है तो हमें वहां पर globe Valve लगानी चाहिए। और अगर फ्लो की बात करें तो फ्लो को तो पहले फ्लो को समझते हैं, फ्लो होता क्या है, क्वांटिटी से ही रिलेटेड होता है लेकिन क्वांटिटी नहीं होती। एक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं ले लूं कि अगर हमारा इनलेट में कोई फ्लो आ रहा है 5 केजी का, तो इसका क्या मतलब है, यानी कि 5 केजी पर आवर होगा या 5 केजी पर मिनट होगा। अगर सिर्फ ये 5 केजी है तो ये फ्लो नहीं होगा, ये सिर्फ 5 केजी ये तो इसकी क्वांटिटी हो जाएगी। और यही 5 केजी जो क्वांटिटी है अगर ये पर आवर यानी कि 5 किलो एक घंटे में निकाल देता है या 5 लीटर एक घंटे में निकाल देता है या एक मिनट में, यानी कि टाइम पीरियड जिसके साथ बंधा हुआ हो गया वहां पर वो चीज फ्लो हो जाती है। तो फ्लो और क्वांटिटी का डिफरेंस ये है कि अगर टाइम पीरियड के हिसाब से कोई क्वांटिटी है तो वो हमारा फ्लो हो जाता है। तो फ्लो इसमें चेंज होता है, यानी कि Globe Valve में जितना इनलेट में फ्लो हम रखते हैं, आउटलेट में अगर हमें अप डाउन करना हो तो हमें Globe Valve ही लगानी चाहिए और Globe Valve ही वहां पर लगती है। ये मेन डिफरेंस है। प्रेशर और फ्लो को अगर हमें चेंजेबल करना है तो Globe Valve लगानी है, और चेंजेबल नहीं करना तो Gate Valve से भी हमारा काम चल सकता है। जहां पर हमारा फ्लो और प्रेशर को हमें चेंज करना है, यानी कि इनलेट में जितना है आउटलेट में हमें चेंज करना पड़ सकता है, तो वहां पर हमारी Globe Valve का यूज ही होगा। तो ये थी मोटी मोटी सी और मेन डिफरेंस। अच्छा, इसकी रेट्स की और कॉस्ट की बात कर लें तो Globe Valve थोड़ी महंगी हो सकती है Gate Valve से, क्योंकि इसके स्पेसिफिकेशंस भी ज्यादा है। अगर दोनों की बेटर की बात करें तो वो भी बेटर है, वो भी अगर इसकी क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी ज्यादा Globe Valve में है, स्टीम में और हाई प्रेशर में ज्यादा Globe Valve ही यूज होती है। तो ये थी कुछ मोटी मोटी और बेसिक सी बातें और मेन डिफरेंस। अगर ये डिफरेंस आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो या वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फिर मिलेंगे। तब तक के लिए।